नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के न्यूज़ इन फ्लैश में। तो चलिए आज की पहली खबर देखते हैं। यहाँ पर Nagaland में एक clouded leopard पाया गया है। अपने आप में ये पहली खोज है इस एरिया में clouded leopard की। आपको बता दूं कि एक टीम ऑफ रिसर्चर ने इस फोटोग्राफिक एविडेंस के रूप में ये प्रस्तुत किया है। करीब 3700 मीटर की ऊंचाई पर इस फॉरेस्ट में, जो कि इंडो म्यांमार बॉर्डर पर है Nagaland में, ये clouded leopard पाया गया है। आपको बता दूं कि ये जो फाइंडिंग है ये पब्लिश की गई है winter 2021 issue of the cat news में। IUCN species survival commission cat specialist groups biannual newsletter में। आपको बता दूं कि ये ट्री क्लाइंबिंग clouded leopard जो है इसका साइंटिफिक नेम है नियोफेलिस नेबुलोसा। ये एक मीडियम साइज फ्लीड है, अर्थात वाइल्ड कैट है। Is the smallest of the large wild cats and is categorized as vulnerable. ये स्मॉल लार्ज वाइल्ड कैट में सबसे स्मॉलर स्मॉलेस्ट कैट इसे माना जाता है और वल्नरेबल कैटेगरी में इसे रखा गया है IUCN red list के अंतर्गत, और ये एक थ्रेटन्ड स्पीसीज है। अगली खबर है पाकिस्तान से। पाकिस्तान में पहली महिला Supreme Court Judge अपॉइंट की गई है। तो पाकिस्तान ने कंफर्म किया है कि वो पहली फीमेल Supreme Court Judge अपॉइंट करने वाली है। तो इस मुस्लिम मेजोरिटी कंट्री के इतिहास में ये पहली दफा है जब कोई फीमेल जज सुप्रीम कोर्ट में आने वाली है। यहाँ पर जो कमीशन अपॉइंट करता है जजेस को, उन्होंने 55 वर्षीय जस्टिस आयशा मलिक को फर्स्ट फीमेल जज के रूप में यहाँ पर चुना है, जो कि इस देश के इतिहास में, इस देश के 75 साल के इतिहास में पहली दफा है। लेकिन वही दूसरी ओर देखें तो बहुत सारे lawyers, जजेस और फोरम ने अपोज किया है इस अपॉइंटमेंट का, क्योंकि इनका कहना यह है कि काफ़ी सीनियरिटी को यहाँ पर मद्देनज़र नहीं रखा गया है और इनसे सीनियर मोस्ट जो जजेस है इनको अपॉइंट नहीं करते हुए इन जूनियर जज को यहाँ पर अपॉइंट किया है। तो सिलेक्शन क्राइटेरिया पे यहाँ पर सवाल उठाए गए हैं। अगली खबर है गोवा से। गोवा के एमएलए Pratapsingh Rane, इन्हें Lifelong cabinet status दिया गया है। तो ये पहली दफा है गोवा के इतिहास में कि किसी मिनिस्टर को ये स्टेटस दिया गया है। आपको बता दूं कि Pratapsingh Rane एक सीनियर मोस्ट लेजिस्लेटर और पॉलिटिशियन है गोवा स्टेट के। 83 वर्ष की आयु है इनकी, और साथ ही साथ अगर पॉलिटिक्स में देखें तो पिछले 50 वर्ष से ही पॉलिटिक्स में है, 11 दफे ये एमएलए रह चुके हैं। इसके अलावा ये इस प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के साथ ही साथ स्पीकर भी रह चुके हैं। तो इसी को देखते हुए यहाँ पर गोवा के जो चीफ मिनिस्टर है प्रमोद सावंत, उन्होंने ये कंफर्म किया है कि यहाँ पर Pratapsingh Rane को एक Lifelong cabinet status दिया जाएगा।
अगली खबर है Sri Lanka और भारत के बारे में। Sri Lanka ने यहाँ पर अनाउंस किया है कि वो साइन कर रहा है एक एग्रीमेंट जिसके तहत स्ट्रेटजिक वर्ल्ड वॉर टू का जो ऑयल टैंक फार्म है इसे रीडेवलप किया जाएगा। तो इस जो टैंक का नाम है ये है Trincomalee Oil Tank. तो इसे वापस रीडेवलप भारत के साथ में मिलकर किया जाएगा इस एग्रीमेंट के तहत, जो कि अपने आप में एक बाइलेटरल इकोनॉमिक और एनर्जी पार्टनरशिप है। एनर्जी मिनिस्टर जो Sri Lanka के हैं उदया गमन पिल्ला, इन्होंने बताया है कि Trincomalee Oil Tank Complex जो है, जो कि कॉमनली जाना जाता है त्रिनको ऑयल टैंक फार्म के नाम से, इस संधि यहाँ पर एक एग्रीमेंट दोनों देशों के बीच में साइन हुआ है, जिसके अंतर्गत निन्यानवे में से 85 जो टैंक्स है उस पर Sri Lanka का कंट्रोल होगा, जो पहले भारत के कंट्रोल में हुआ करते थे। तो चलिए आज का न्यूज़ इन फ्लैश हमारा यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you, stay tuned to law.